गुण मॉर्णिंग स्टुडेंस आज हम लोग कुछ कच्छादस की NCRT की New Civics का पार्ट है पहला चिप्टर उसमें सत्ता की साज़ेदारी पढ़ रहे थे सत्ता के साज़ेदारी में हम लोग आज चुचर्चा करने वाले हैं वह है सत्ता के साज़ेदारी की आउसकता क्यों है सत्ता के साज़िदारी की आउशक्ता क्यों है बहुत ही महत्पुन टॉपिक है सत्ता के साज़िदारी की आउशक्ता क्यों होती है भई सक्तियों को बाटने की आउशक्ता क्यों होती है इसी के बारे में हमनों को पढ़ना है यदि सत्ता के बटवारे के पक्ष में दो तर्क दिये जा सकते हैं यहाँ पर दो तर्क आपको बताये गया है पहला तो यह कि सत्ता के बटवारा ठीक है क्योंकि इससे बिभिन समाजिक समुहों के बीच में जो टकराओ होता है उन टकराओं को कम किया जा सकता है क्योंकि भई एक समाज में अनेक लोग निवास करते हैं और अनेक लोग रहने के बाद आपसी टकरहाट होना जरूरी है लाजमी है कि हो जाता है आपस में लोग विभिन समाजिक शमूहों का हित अलग अलग होता है लोगों की चाहत अलग अलग होती है लोगों की इक्षायें लग-लग होती है तो समाज में जितने भी शमू होते हैं उन लोगों के बीच में शक्तियों का बटवारा हो जाने पर बिरूध की अंदेशा, आपसी टकराओ की अंदेशा कम हो जाते हैं इसके अलावा राजनेतिक और स्थिर्था का रूप लेता है इसलिए सत्ता में हिसा देना राजनेतिक ब्यवस्था के अस्थाइत तो के लिए बहुत अच्छा है यदि राजनेति में समाजिक टकराओ हो समाजिक टकराओ से हिंसा होता है और राजनिति और इस्थिरता का रूपने लेता है इसलिए राजनितिक और इस्थिरता समाज में न हो लोग आपस में सारे लोग मिल जुल करके काम करें लिवस्थी तरीके से काम करें इसलिए सत्ता का बटवारा जरूरी हो जाता है तो दो कारण आपने यहाँ पर देखा कि सत्ता की बटवारे क्या हो सकता क्यों है तो पहरी बाद तो आपने देखा कि सत्ता का बटवारा इसलिए जरूरी है क्योंकि बिभिन समाजिक समुहों के बीच जो टकराहट होता है वो कम हो जाता है टक्राओ कम हो जाता है समाजिक समुहों के बीच में पहरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट आपने देखा कि समाजिक टक्राओ आगे चलकर के हिंसा का रूप ले लेता है, और राजनितिक और इस्थिरता का रूप ले लेता है, इसलिए सत्ता की बटवारा जरूरी है, और एक पर्मान बाना जाता है और समाज में जो बहुशंख्यक समाज होते हैं किसी भी देश में जो बहुशंख्यक समाज होते हैं जिनकी जनसंख्या जादा होती है उनके लिए भी जरूरी हो जाता है कि जनसंख्या जिनकी जादा है जो बहुशंख्यक कहे जा रहे हैं बहुशंख कवर्गों पर फोपता नहीं है जवर्जस्ति मनवाने का कारे नहीं करता है तो शभायुत बाते की समाज में अच्छे कारे होंगे समाज के लिए उलाभकारी होंगे आगे चल करके देश के लिए समाज के लिए एक अच्छी निव पर सकती है नेतिकता का विकास हो सकता है इस इसलिए सत्ता के साजिदारी जरूरी है। उनकी जनसंख्या सिरलंका में जदा है। कि वहाँ पर समाज में ग्रियुद जैसी समस्चाएं उत्पन हो गए। और ग्रियुद होना किसी भी देश के लिए अच्छा नहीं माना जा सकता। यदि स्रिलंका सत्ता के साजिदारी किया होता अपने यहां तो ग्रियुद जैसी समस्चाएं वहाँ पर उत्पन कत्ता ही नहीं होती। इसलिए सत्ता के साजिदारी लोगतंतरिक ब्योस्था के लिए बहुत जरूरी माना जाता है। सासन व्योस्वा से जुड़ते हैं, सभी लोगों को एक शमान अधिकार प्रदान किया जाता है, सभी लोगों को अपनी अपनी बाते प्रसुत करने का अधिकार दिया जाता है, इससे कोई भी नियम यदी बनता है, तो समाज की कोई भी व्यक्ति उस निती का बिरोध करने की ह जरूरी माने जाते हैं। कि राजिंतिक सक्ता का बटवारा यदि नहीं हो सकता तो कम से कम इतना तो जरूर हो सकता है कि सक्ता की साजिदारी किया जा सके। लेना और उसे लागू करना संभव नहीं होगा। यह भी एक बात जरूरी होता है कि यति सक्ता की साजिदारी सक्ता को अधि बांट दिया जाए। और जब बिकट परसेती में निरने लेना रहे तो सारे लोगों से कुछ करके निरने लेने पर तब तक बात बिगड सकती है। लेकिन लोगतंतर का एक बुनियादी शिधान थी है कि जनता की सारी राजितिक सक्तियों का स्रोथ है। और जनता का सासन होने से विभिन शमाजिक शमू हो और उनके विचारों को उचित सम्मान भी दिया जाता है। क्या दिया जाता है। समाज में जितने भी लोग होते हैं तो समाज के विभिन समाजिक शमू हो और उनके बीच विचारों को उचित सम्मान प्रदान किया जाता है। सारजनिक नीतियां तै करने में सब की बातें शामिल की जाती हैं। जब भी कोई नीती बनता है तो उसमें सब की बातें सामिल की जाती हैं, सामिल होती हैं इसलिए उसी लोगतांत्रिक्षासन को अच्छा माना जाता है जिसमें ज्यादा से ज्यादा नागरिकों को राजितिक सत्ता में हिस्सेदारी बनाया जाए उन्हें शक्तियां दी जाएं उन्हें शक्तियां बाटी जाएं क्योंकि यदि उन्हें बाटा जाता है सक्तियां तो निरणें अच्छे होते हैं देश के लिए अच्छा होता है आधुनिक लुपतांत्रिक व्योस्था में यदि देखा जाए तो सत्ता के साज़दारी के अन कि बिभीन सरकार के बिभीन अंगों, सासन के बिभीन अंगों, जैसे कि बिधाई का होती है, कारपाली का होती है, न्याइपाली का होती है, इन शब में शक्ता का बटवरा रखता है, इन सब को शक्तियां दे जाती है, जैसे बिधाई का कानून बनाने का कारे करता है, कारपा सरकार के तीन अंग होते हैं सरकार ही तो संबिधान के अनुसार देश के सासन को संचालित करने का कारी करता है और सरकार यदि देश के सासन को संचालित करने का कारी करता है तो सरकार के जो अंग होते हैं बिधाईका, कारपालीका, नियापालीका उन सब में सक्तियां बटी हो लोगतांत्रिक दोस्था में और यह जरूरी भी है इसे कहते हैं शक्तियों का प्रिथक्रण क्या कहते हैं शक्तियों का प्रिथक्रण या सत्ता का बटवारा भी कह सकते हैं कि सत्ता का बटवारा सत्ता का बटवारा बिधाईका में, कारेपालिका में और नायपालिका के बीच में बांट दिया जाता है हम ऐसी सत्ता के बटवारे को 36 बितरण कहेंगे क्या कहेंगे? 36 बितरण कहा जाता है ऐसे बटवारा एदी समाज में हों, सरकार के अंगों में हों तो इसे 36 बितरण का जाता है तो 36 बितरण का मतलब होता है जैसे विधाई का हो गया यहाँ पर कारेपाली का हो गया यहाँ पर मतलब तीनों लोग एक समकष होते हैं इसे कहते हैं 36 बितरण क्या काते हैं 36 बितरण औरिजेंटल पावर शेरिंग से का जाता है ताकि तीनों में शक्तियों का बटवारा अश्पष्ट तरीके से हो सके अब यहाँ पर देख रहे हैं कि ऐसे बटवारे से यह सुनिश्चित हो जाता है कि कोई भी एक अंग शत्ता का अश्वमीत उपयोग नहीं कर सकता कोई भी सत्ता का जो अंग है शासन का जो अंग है वह तानाशा नहीं हो सकता वह मनमाना तरीके से कोई भी अपने कानून को नहीं बना सकता क्योंकि सत्ता का बटवारा है और शंबिधान के द्वारा हर किसी की शक्तियां शंबिधान में सिमित कर दी गई है कि आपकी सक्ति और दाइरा यहां तक है आप यहीं तक कानून और कारे कर शकते हैं यहीं तक कानून बना सकते हैं समझ गए और हर अंग एक दूसरे पर अंकुष लगाने का कारे करते हैं क्या करते हैं सत्ता के साज़दारी में नहीं होता क्योंकि सत्ता के साज़दारी में सक्तियां बट जाती है और बटने पर हर किसी की सक्तियों का उलेक संविधार में किया जाता है लोग अपनी सक्तिकारियों से उठकर दूसरे के सक्तिकारियों में हस्तचेप नहीं करते हैं यही सत्ता के साजेदारी सबसे अच्छी माने जाती है यदि देखा जाए कि इस व्योस्था को नियंतरण और संतुलन की व्योस्था भी कहा जाता है क्या बोलते हैं इसे नियंतरण और संतुलन की व्योस्था समझ यह क्या बोलते हैं नियंत्रण और संतुलन की व्योस्था कहा जाता है और इसी नियंत्रण और संतुलन की व्योस्था के तहद जो है सक्तियां सब में वित्रित हो जाती है पराजनितिक व्योस्था में, निरने लेने बारी संस्थाओं में, जब तक व्योस्था में संतुलन बना रहेगा, तब तक सासन सही तरीके से संचारित होगा, यदि आपसी संतुलन बिगड जाए, तो देश की सासन भी बिगड जाएगा, और नीतियां जो बन रही हैं, वो नीति निर्मान भी बिगड जाएंगे, समाज के लिए भरा नहीं करने पाएंगे, इसलिए सत्ता के साज़दारी जरूरी होता है, तो एक सत्ता का रूप क्या होता है, पहला आपने देखा, आधुनिक शमय में, आधुनिक लोगतांत्री देशों में, कि सरकार के विभिन अंगों में शक्तियों का बटवारा कर दिया जाता है, जिसे बिधाईका, कारपालिका और नयापालिका में शक्तियों का बटवारा होता है, और यह 36 सक्तियों का बटवारा इसे कहा जाता है, और इस व्योस्था को नियंतर्ण और शंतुलन की व्योस्था भी कहा जाता है, आईए हम बात करते हैं दूसरा कि सत्ता के सासेदारी के दूसरा रूप क्या होते हैं दूसरा रूप देख दी हैं आप लोगों यहां दिखाया गया है कि सरकार के बीच बिभिन अस्तरों पर शक्तियों का बटवारा बिभिन अस्तरों पर भी किया जाता है जैसे यदि भारत में देखा जाए तो भारत में तीन अस्तर पे सरकारे हैं एक केंद्र अस्तर पे, राज अस्तर पे और अस्थानी अस्तर पे और एक तीनों अस्तर में सक्तियों, सक्तियां बाट दी गई हैं लोगों के बीच में क्योंकि आप देख रहे हैं कि फिर मतलब पूरे देश के लिए एक सामाने सरकार हूँ है ना फिर प्रांत या छेत्री अस्तर पर अलग-अलग सरकार रहें तो पूरे देश के लिए बनने वाला ऐसी सामाने सरकार को अक्सर संगया केंद सरकार कहते हैं क्या कहते हैं केंद सरक अस्ति noir पन्चायती राजवियौस था और शह्रों में अगर पाली का एक, होता है। स्रिलंका में नहीं हुआ, स्रिलंका में गिर्यूद जैसी समस्षाएं उत्पन हो गई थी, राज सरकारों के नीचे के अस्तर की सरकारों के लिए भी ऐसी ब्योस्था हो सकती है, जिसमें न्याय पालिका और पंचायते हों, ऐसी काईया हों, जिसे की नगर पालिकाएं और न् पर बाते थीं कि अई जो सत्ता का बटवारा होता है सत्ता का बटवारा जो यह होता है उच अस्तर पे निम्न अस्तर पे जैसे नगर पालिका और पंचायतों में सक्तियां को बटवारा है केंद अस्तर पर भी है राजियों को केंदर ने कुछ राजियों को शक्ति दिया और सहा इस बट्वारे को उर्ध्र्वाधर बित्रन कहते हैं, यदि सरकार के सरकार के अंग में बट्वारा होगा, तो उसे 36 बट्वारा कहा जाएगा, क्या कहेंगे उसे 36 बटवारा कहेंगे ये 36 बटवारा का दिखाई देरा और जेंटल पाउर शेरिंग है लेकिन दूसरा ये बात किया जाए ये तो पहला हो गया ये दूसरा बात किया जाएगा तो दूसरा में आप जैसा की देखने पा रहे हैं इसमें होता है कि केंद्र अस क्या कहते हैं। बिभिन सामाजिक शमूहों में भी सक्ता का बटवारा किया जाता है और इसमें सामाजिक शमूहों भाशाई और धार्मिक समूहों के बीच में सक्तियां बाटी जाती हैं जैसे बेल्जियम में देखा था आपने कि बेल्जियम में सामुदाइक सरकार एक बनी थी सामुदाइक सरकार जो था इसमें बिभीन समाजिक समूहों को अपने अपने प्रतिनिधियों को चुनने का अधिकार था और जिन्हें वहां की सांस्कृति से संबंधित निरणे लेने का अधिकार उन्हें दिया गया था है ना तो यह ब्योस्था भी एक सत्ता के बटवारे का अच्छा उदाहरण माना जा सकता है अब आईए हम बात करते हैं आपसे की कानून में कि कुछ देसों के संबिधान और कानूनों में इस बात का प्राउधान है कि सामाजिक रूप से कमजोर श्रमदाज होते हैं या जो म महिलाएं महिलाओं को बिधाईका और प्रशासन में हिस्सेदारे दी जाए क्योंकि यदि महिलाओं को भी हिस्सेदारी दिया जाता है समाज में तो महिलाएं की भी ताद महिलाएं भी यदि सिशित होती हैं तो वे दो अस्थानों को सिशित करने का काम करती हैं वे ज्याद लोगों को सिख्षित करने का प्रयास कर सकती हैं महिलाएं कोंकि आप जानते ही हैं कि माताएं बच्चों के प्रारंभेक गुरु माने जाती हैं पिछले साल हमने अपने देश में प्रचलित आरक्षित चुनाओ छेतर प्रणाली को भी देखा था नाइन क्लास में अब इस तरह से बिधाईका और प्रशासन में अलग-अलग समाजिक शमहों को हिसेदारी देने के लिए की जाती है ताकि लोग खुद को सासन से अलग न समझें लोग सासन के एक भाग के रूप में अपने आपको भी समझें जिससे की लोगों की हिसेदारी समाज में अच्छी हो सके लोग मिल जूल करके समाज में अच्छे तरीके से कारिकर शकें अगला पॉइंट है यहां पर देख रहे हैं चौथा पॉइंट है कि सत्ता की सासन को प्रभावित और नियंतरन करने के लिए बहुत सारे तरीके में भी लक्ष कर सकते हैं लोगों के सामने सत्ता के दावेदारों के बीच चुनाओ का विकल्प रहना चाहिए जैसे चाइना की तरह न हो जैसे चाइना में कि वहाँ पर एक पार्टी ही चुनाओ लड़ती है दूसरी पार्टी वहाँ पर चुनाओ नहीं लड़ सकती है तो यह विचार यह कॉंसेप्ट वहां का गलत मना जा सकता है चाइना का इसलिए वह लोगतंत्र नहीं है यदि लोकतांत्रिक व्योस्था है तो वहाँ पर सभी लोगों को चुनाव लड़ने का और सत्ता के सत्ता में दावा करने का कि हम सरकार बनाएंगे, उनके पास बिकलफ जरूर होना चाहिए समकालीन लोकतांत्रिक विऊस्थाओं में या बिकल्प विभिन पार्टियों के रूप में उपलब्ध होते हैं जैसे भारत में ही आप देखिए अनेक पार्टियां है भारत में अनेक राजनितिक समूह है भारत में जो चुनाओ लड़ते हैं सबको अधिकार दिया गया है कोई निर्दलिये भी चुनाव लड़ सकता है जो किसी पार्टी का नहीं है वह पार्टी से बिना जुड़े हुए भिया चुनाव लड़ सकते हैं अपना चुनावची ने ले करके तो यह option लोगों के पास रहने चाहिए और कई बार शत्ता की य एकदम प्रत्यक्ष दिखती है क्योंकि दो या अधिक पार्टियां मिलकर चुनाव लड़ती हैं या सरकार का गठन करती हैं लोगतंत्र में हम व्यापारी उद्योगपती किशान और अद्योगिक मजदूरों जैसे संगठी समूहों को भी सक्रिये देखते हैं चुनाव के में तो उन्हें लगता है कि सरकार के हम भी एक भाग हैं सरकार मेरा विद्यान रखता है समझ गए तो इस तरीके से सत्ता के साज़दारी विभिन सामाजिक शमूहों में होने चाहिए विभिन सामाजिक शमूहों में होने चाहिए और विभिन राजनितिक दल और आंदुलन कारियों में भी शक्तियों का बटवारा होना ही चाहिए साथियों तो ए आपका चेप्टर था सत्ता के साज़िदारी जो शमाप्त हुआ महत्पुर्ण था तो अब आप लोगों को कुछ कोश्चन लिखने हैं जो ए आपको कोश्चन जो यहाँ पर इन कोश्चन का इंसर आप अपने कॉपी में लिख करके आप भेजेंगे हमारे पास क्योंकि पहला कोश्चन है कि आधुनिक लोगतामत्र की ब्योस्था में सत्ता के साज़िदारी के अलग-अलग तरीके क्या है इन में से प्रते का एक उधारन भी दें दूसरा कोश्चन है साथियों कि भारतिय संदर्व में सत्ता की हिंसेदारी का एक उधारन देते हुए इसका एक युक्ति परप और एक नेतिक कारण बताएं तो ए भी महत्पूर्ण है दोनों कोशन भहुती महत्पूर्ण है इसलिए दोनों कोशन का answer आप वह लेकर के भेजेंगे समझ गए तो इस तरीके से आपका अचेप्टर समाब तो होता है हम अगले क्लास में अगले चेप्टर को ले करके हाजिर होंगे तो आज के लिए बस इतना ही नमस्कार जैहिंद